Uttarakhand से बड़ी और दुर्भाग्यपूर्ण खबर का, तो सड़क हादसे से जुड़ी ये खबर, बारातियों से भरी बस खाई में गिरी है। बस में सवार चौदह बारातियों की मौत हुई है, तो वहीं दो गंभीर घायल हुए हैं। टनकपुर चंपावत हाईवे से जुड़ी सूखी ढांग डांडा मीनार रोड पर यह हादसा हुआ है। गंभीर घायलों को जिला अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। पुलिस शवों की शिनाख्ती का प्रयास कर रही है। शिनाख्तगी के प्रयास लगातार जारी हैं। अभी तक दो शवों की पहचान हो चुकी है। पंचमुखी धर्मशाला में हुई शादी में शामिल होकर लौट रहे थे ये सभी लोग। तो Uttarakhand में देर रात बड़ा सड़क हादसा हुआ। बारातियों से भरी बस खाई में गिर गई। बस में सवार चौदह बारातियों की मौत हुई है, तो वहीं दो गंभीर घायल हुए हैं। टनकपुर चंपावत हाईवे से जुड़ी सूखी ढांग डांडा मीनार रोड पर यह हादसा हुआ। गंभीर घायलों को जिला अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। पुलिस शवों की शिनाख्तगी के प्रयास कर रही है। अब इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे सहयोगी विशाल गर्ग हमारे साथ जुड़ चुके हैं। विशाल, देखिए बेहद दर्दनाक ये पूरा हादसा जिसमें कई लोगों की जान गई है और सोचिए जिस घर में खुशियां थी एकदम से सारी खुशियां मातम में बदल गई।
बिल्कुल देखिए साफ तौर से, क्योंकि जिस तरह से देखिए चंपावत टनकपुर में या हाईवे पर एक बड़ा हादसा हुआ है जिसमें लगभग सोलह लोग सवार बताए जा रहे थे और जिसमें से लगभग चौदह लोगों की मृत्यु हो गई। तो कहीं ना कहीं ये दर्दनाक हादसा था और एक परिवार में जिसमें खुशी की लहर थी शादी को लेकर, लेकिन वो सारी की सारी दुख में बदल गई। और ऐसे में जब वहां पर चौदह शवों को निकाला जा रहा है तो वहां पर रोना बिलखना सब देखा जा रहा है और पुलिस की एस डी आर एफ की टीमें वहां पर लोगों को रेस्क्यू करने का काम कर रही है, जिसमें से अभी तक चौदह लाशों को निकाला जा चुका है। और बेहद दर्दनाक ये मामला है क्योंकि परिवार में पूरा खुशी की जगह पूरा मातम छाया हुआ है इस वक्त। जी
बिल्कुल, परिवार में मातम होना लाजमी भी है क्योंकि एक साथ इतने लोगों का चले जाना। ऐसे में विशाल, क्या सभी शव बाहर निकाल लिए गए हैं और साथ ही शिनाख्तगी कहां तक पहुंची है?
बिल्कुल देखिए अभी लगभग चौदह शवों को निकाल करके बाकी दो शव जो थे उनको अस्पताल में रेफर किया गया है, जहां पर उनका उपचार चल रहा है। क्योंकि सुबह साढ़े तीन बजे की घटना है जब पहाड़ों में अंधेरा छाया हुआ था और उस समय गाड़ी का अनियंत्रित होकर के खाई में गिर जाना, तो कहीं ना कहीं गहरी खाई थी जिसमें से निकाला जा रहा है और वहां पर एस डी आर एफ की टीमें लगातार इनको निकाल रही थी। सभी शवों को फिलहाल निकाल लिया गया है, लेकिन जिसमें से लगभग बारह लोगों की मृत्यु हो गई और दो का उपचार अभी भी अस्पताल में चल रहा है। वो भी जिंदगी और मौत से जूझ रहे हैं और जल्द ही इसका भी पता लगेगा कि उनकी हालत में कितना सुधार है या फिर किस तरह से डॉक्टरों की टीमें उनको बचा रही है। फिलहाल एस डी आर एफ ने अपना काम पूरा कर दिया, लेकिन परिवार में अभी भी दुख छाया हुआ है और परिवार में रोना बिलखना भी देखा जा रहा है। जी
विशाल, हादसा किस वजह से हुआ, कोई वजह सामने आई है अभी तक?
देखिए अभी इस तरह की कोई वजह तो सामने नहीं आई है, लेकिन ये लोग शादी के दौरान जब मंदिर से वापस लौट रहे थे तो ऐसे में देखिए अंधेरा छाया हुआ था पहाड़ों में, और पहाड़ों में इस समय क्या है कि थोड़े धुंध का भी समय है, तो कहीं ना कहीं धुंध की वजह भी ये मानी जा रही है, जिस वजह से गाड़ी जो मैक्स है उसका अनियंत्रित हो गई और वो सीधी जाकर के खाई में गिर गई। और ऐसे में क्योंकि वहां पर ना तो कोई सूचना देने वाला मौजूद था ना ही कुछ, तो सूचना भी इसकी बड़ी लेट पुलिस को के पास पहुंची और जब पुलिस के पास की सूचना पहुंची तो तुरंत मौके पर पुलिस पहुंची, लेकिन तब तक काफी देर हो चुकी थी, क्योंकि अगर थोड़ा पहले समय सूचना मिल जाती तो शायद कुछ लोगों को इनमें से भी बचा लिया जा सकता था। लेकिन इतनी गहरी खाई में उतरना और वहां से लोगों को निकालना भी एक बड़ी चुनौती एस डी आर एफ की टीम के लिए रही और वहां के जो प्रशासन और पुलिस था उन्होंने भी काफी मुस्तैदी से काम किया। लेकिन देखिए अभी जो एग्जैक्ट सूचना नहीं आई है कि क्या वजह रही, लेकिन पूरी वजह यही मानी जा रही है कि पहाड़ों में होने वाली धुंध और पहाड़ों में जो रात का समय था उसकी वजह से ये पूरी घटना हुई और जो मैक्स गाड़ी थी वो खाई में जा गिरी।
चलिए विशाल, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, पूरी जानकारी के लिए।